Hi everyone, iLearn में आपका स्वागत है। आज हम चैप्टर टेन का पार्ट टू का वीडियो करने वाले हैं। अगर आपने इसके पार्ट वन का वीडियो नहीं देखा है तो टॉप राइट कॉर्नर पर इसका लिंक है, उसे क्लिक करें और ज़रूर देखें। बिफोर we start, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब और हमें सपोर्ट करें। Also press the bell icon. तो हमने फर्स्ट पार्ट में देखा कि कैसे सर्गे, जो कि let's say एक वेल ऑफ पर्सन है, उनका एक बड़ा सा अपना घर है, उनके नौकर चाकर हैं, एंड it seems कि उनका शायद कोई बिजनेस भी हो। उनको एक beggar मिलता है जो उनसे झूठ बोलता है। वो उनको रिकग्नाइज करते हैं कि पहले कुछ और झूठ बोला हुआ रहता है। पहले वो कहता है कि वो एक स्कूल टीचर है, then अभी कहता है वो स्टूडेंट है। सो ये इस तरह से झूठ उसकी पकड़ी जाती है। एंड then जब वो कहता है कि मैं क्या करूँ, मुझे कोई जॉब नहीं देगा, तो वो अपनी बातों में फंस जाता है। जब सर्गी उनको बोलते हैं कि ठीक है मैं तुम्हें जॉब देता हूँ, तो वो जॉब करने जाता है। तो he can clearly see कि उसका मन नहीं लग रहा है, एंड जो उनकी सर्वेंट है ओल्गा, वो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्साती रहती है। तो ये सब उनको बड़ी इंटरेस्ट बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा था। वो अपने रूम से ये पूरे इवेंट्स को देख रहे थे। अब हम देखते हैं इसके बाद क्या होता है। Sergei's anger had vanished and now he began to feel a little sorry and ashamed of himself for having set a spoiled, drunken, perhaps sick man to work at menial labor in the cold. तो Sergei's anger had vanished. Sergei का जो anger था वो अब थोड़ा सा ख़त्म हो गया। Vanished यानी disappeared suddenly, गायब हो जाना। And now he began to feel a little sorry. अब थोड़ा सा उनको सॉरी फील हो रहा था और he was feeling ashamed of himself. उन्हें थोड़ी शर्म भी आ रही थी खुद पे कि उन्होंने एक ऐसे स्पॉइल्ड, बिगड़े हुए, ड्रंकन, जो बहुत ज़्यादा दारू पीता है, और परहैप्स सिक मैन, और मे बी कि जो बीमार हो, ऐसे आदमी को मीनियल लेबर पे इतनी ठंड में लगा दिया। तो मीनियल लेबर आप किसे कहते हैं? Anything that requires no skill. No skill या let's say not very high skill. So Hindi में हम कहते हैं कि पत्थर तोड़ने वाला जॉब, बेसिकली बहुत ज़्यादा मैकेनिकल और मैनुअल लेबर जिसमें बेसिकली स्किल या दिमाग की ज़रूरत ना पड़े। तो उन्हें ऐसा लग रहा था कि मैंने क्यों ऐसे आदमी को इतने मीनियल लेबर में इतनी ठंड में लगा दिया। An hour later Olga came in and announced the wood had been all chopped off. और एक घंटे बाद ओल्गा आती है रूम के अंदर और अनाउंस करती है कि सारे जो वुड हैं वो चॉप ऑफ हो गए, मतलब सारे वुड जो है उस कट गए हैं। Good, give him half a ruble, said Sergei. If he wants to, he can come back and cut wood on the first day of each month. We can always find work for him. तो सर्गी ये सुन के बोलते हैं गुड, अच्छी बात है, उसे हाफ रूबल दे दो, अगर वो चाहता है तो वो वापस आ सकता है महीने के हर पहली तारीख को वुड काटने के लिए। We can always find work for him, हम हमेशा उसके लिए कोई ना कोई काम ढूंढ सकते हैं। On the first of the month the waif made his appearance and again earned half a ruble. Waif किसे कहते हैं? वेफ बेसिकली एक इनफॉर्मल टर्म है to call a homeless person.
तो यहाँ पे उस beggar की बात हो रही है। तो होमलेस था, घर नहीं है उसका। तो फर्स्ट महीने के पहली तारीख को वो वापस आया एंड अगेन उसको हाफ रूबल मिला, उसने हाफ रूबल कमाया। Although he could barely stand on his legs, although even though वो हार्डली, बेयरली यानी हार्डली, बहुत ही मुश्किल से खड़ा हो पा रहा था अपने पैरों पे। तो इसका मतलब इवन दो वो खड़ा भी नहीं हो पा रहा था अपने पैरों पे, फिर भी उसने वुड चॉप किया और उसको उसके बदले हाफ रूबल मिल गया। From that day on he often appeared in the yard and every time work was found for him. Now he would shovel snow, now put the woodshed in order, now beat the dust out of rugs and mattresses. Every time he received from twenty to forty kopecks, and once even a pair of old trousers were sent out to him. उस दिन के बाद वो काफ़ी बार यार्ड में आया एंड हर बार उसके लिए कोई ना कोई काम ढूंढा गया, मतलब उसके लिए कोई ना कोई काम ढूंढ लिया गया, उसको दे दिया गया। जैसे फॉर एग्जांपल उसको स्नो शवल करने दिया गया, तो स्नो को शवल करना यानी स्नो को रिमूव करना शवल से। सो बेसिकली उस नाउन के फॉर्म से ही आपका एक वर्ब भी बन गया। तो टू शवल यानी to remove something using a shovel. Shovel basically एक टूल होता है जिससे आप मिट्टी उठाते हैं, इस तरह से चीज़ें उठा के साइड में कर सकते हैं। तो ये एक काम हो गया उसके लिए। वुड शेड को ऑर्डर में रखना, मतलब उसको अरेंज करके रखना अंदर जो भी वुड वगैरह हैं। Now beat the dust out of rugs, और रग्स और मैट्रेसेस जो होते हैं, स्पेशली ऐसे बड़े घरों में आप देखोगे कि बहुत सारे रग्स होते हैं, मैट्रेसेस होते हैं, तो उसको डस्टिंग करना, बेसिकली झाड़ना, ताकि उस ज़माने में वैक्यूम क्लीनर है नहीं, आजकल तो ये सब वैक्यूम क्लीनर से होता है, तो उसको डस्टिंग करना। तो ये सब काम उसको मिलने लगे। बेसिकली हाउसमेट के काम भी जो है उसे मिलने लगे। Every time he received from twenty to forty kopecks, हर समय उसको ट्वेंटी से फोर्टी कॉपेक्स मिलता था इन इन कामों के लिए। एंड एक बार तो उसे पुराने ट्राउजर्स भी दिए गए इन सब के लिए। तो इवन आपने देखा होगा कि हम इंडिया में भी जो भी नौकर चाकर है जिनसे हम काम करवाते हैं घर पे, या तो बर्तन के लिए कोई आए या घर की सफाई करने के लिए आए, तो हम उन्हें कपड़े देते रहते हैं, अपने पुराने कपड़े। It is like कि आप अपने कपड़े रिसाइकल भी कर रहे हैं और प्लस एडिशनल बोनस भी दे रहे हैं in form of these clothes, and वो काफ़ी हैप्पीली ले भी लेते हैं। सिमिलर थिंग वो यहाँ पे कर रहे हैं कि उन्होंने उन्हें अपने ओल्ड ट्राउजर्स उसको दे दिया। When Sergei moved into another house, he hired him to help in the packing and hauling of the furniture. This time the waif was sober, gloomy and silent. He hardly touched the furniture and walked behind the wagons, hanging his head, not even making a pretense of appearing busy. He only shivered in the cold and became embarrassed when the carters jeered at him for his idleness, his feebleness, and his tattered fancy overcoat. After the moving was over, Sergei sent for him. और जब सर्गी दूसरे घर पे गए तो उन्होंने हायर किया इसको वापस कि वो पैकिंग में हेल्प करे और हॉलिंग में हेल्प करे। हॉलिंग का मतलब यानी Pulling heavy objects, तो कुछ भी भारी सामान को पुल करना उसको आप हॉल कहते हैं, हॉल करना। तो फर्नीचर को पुल करना ताकि एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जा सके। This time the waif, ये इस बार ये जो बेगर था वो सोबर था, मतलब अब पी के नहीं आता था, वो ग्लूमी था। ग्लूमी यानी सैड। तो क्या बदलाव आया उसमें, वो सोबर था, सोबर यानी he was not drunk. This also we can write in case you don't know this word, not drunk. So in fact sober word आप उनके लिए भी यूज़ करते हो जो किसी एडिक्शन में रहते हैं, चाहे वो ड्रग का हो, अल्कोहल का हो, let's say cigarette का हो। तो इस तरह की चीज़ें अगर कोई छोड़ देते हैं या नहीं पीते हैं फॉर अ ड्यूरेशन, तो वी से कि that person is sober. तो यहाँ पे क्योंकि वो अल्कोहलिक थे तो हम कह रहे हैं कि he is sober, that means he is not drunk. And वो साइलेंट था, शांत भी था। तो सोबर था, उदास था और शांत था। He hardly touched the furniture, वो बैरली उसने टच किया फर्नीचर को। एंड वैगन के पीछे मुंह लटका, हैंगिंग his head, उसके पीछे पीछे जा रहा था। Not even making a pretence, pretence यानी ढोंग करना या दिखावा करना। तो वो दिखावा भी नहीं कर रहा था बिजी होने का, अपीयरिंग बिजी यानी बिजी होने का दिखावा भी नहीं कर रहा था। वो सिर्फ ठंड में कपकपा रहा था, शिवर कर रहा था और एम्बेरस हो रहा था, शर्मिंदा हो रहा था जब कार्टर्स, कार्टर्स किन्हें कहते हैं जो बेसिकली मूव करते हैं कार्ट्स को, जो भी सामान वगैरह को, तो वो कार्टर्स उस पर जियर कर रहे थे। जियर करना यानी टॉन्ट करना या मॉक करना, मजाक उड़ाना। तो उसका मजाक उड़ा रहे थे उसके आइडलनेस के लिए, उसकी कामचोरी के लिए, उसकी फीबलनेस के लिए, उसकी कमज़ोरी के लिए और उसके टैटर्ड फैंसी ओवरकोट के लिए। तो उसका जो टैटर्ड है, फटा चिटा फैंसी ओवरकोट, फैंसी सा ओवरकोट बट फटा चिटा, उसके लिए जो है उसका मजाक भी उड़ा रहे थे। After the moving was over Sergei sent for him. And जब मूविंग खत्म हो गई, मतलब जब सारे सामान जो है एक घर से दूसरी जगह पहुंचा दिए गए, उस उस प्रोसेस को हम मूविंग भी कहते हैं। मूवर्स एंड पैकर्स आपने सुना होगा term. So movers and packers क्या करते हैं, एक जगह से सामान पैक करके दूसरी जगह मूव करते हैं। This is called a process of moving. तो ये जब मूविंग खत्म हो गई तो सर्गी ने उसको बुलाया। Well, I am happy that my words have taken effect, he said, handing him a ruble. Here's for your pains. I see you are sober and have no objection to work. What is your name? Lushkoff. Well, Lushkoff, I can now offer you some other cleaner employment. Can you write? I can. Then take this letter to a friend of mine tomorrow and you will be given some copying to do. Work hard, don't drink and remember what I have said to you. Goodbye. तो बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ हुआ। अब क्या हुआ, सर्गी इम्प्रेस हो गया इस बंदे से, तो उसने उसको बुलाया एंड कहा well I am happy that my words have taken effect. तो ये क्या बोल रहे हैं सर्गी कि मैं खुश हूँ कि मेरे मेरे शब्द जो है तुम्हारे ऊपर एक इम्प्रेशन डाले, उस उसका असर हुआ है तुम तुम्हारे ऊपर।
एंड ये उन्होंने कहा उसको एक रूबल देते हुए, हियर्स फॉर your pain, ये तुम्हारी तकलीफ के लिए, जैसे हम कहते हैं जस्ट फॉर सेइंग, ये तुम्हारी मेहनत के लिए, तकलीफ के लिए। अब मैं देखता हूँ कि तुम सोबर हो, तुम पीते नहीं हो, एंड तुम्हें कोई ऑब्जेक्शन भी नहीं है काम करने के काम करने के लिए। तुम्हारा नाम क्या है? तो अब जाके इनका प्रॉपर इंट्रोडक्शन हो रहा है। तो basically what we are seeing here is कि सर्गी और इनमें इतना डिफरेंस है, let's say class में बोलिए या what ever it is, कि Sergei didn't even feel like कि उसका इंट्रोडक्शन कर सके, उससे उसका नाम जान सके। सो एक ह्यूमनली you you से इंटरेक्शन नहीं हो रहा था। He was still seeing him like a creature. You can you can even see जिस तरह से आप एक दूसरे से बिहेव करते हैं दूसरे ह्यूमन के साथ, ये छोटी छोटी चीज़ें होती है। अगर आप किसी का नाम नहीं पूछ रहे हैं तो you are simply showing कि आपके लेवल का नहीं है वो, you that person is beneath you. But अब उनको ऐसा लग रहा है, इंप्रेस हो गए हैं, तब उनको लग रहा है कि ये बंदा he is something, now I can ask his name. तो उसका नाम पूछा, उसका नाम है Lushkoff. Well Lushkoff, I can offer you some other cleaner employment. तो क्या बोल रहे हैं लशकॉफ, अब मैं तुम्हें कुछ और क्लीनर, इससे अच्छा काम दे सकता हूँ। Can you write, क्या तुम लिख सकते हो? तो उसने कहा I can, मैं लिख सकता हूँ। Then उन्होंने कहा कि ये लेटर लो, मेरे फ्रेंड को दो कल, एंड तुम्हें कुछ कुछ कॉपिंग वर्क दिया जाएगा, कुछ कॉपी लिखने का काम दिया जाएगा। वर्क हार्ड, मेहनत करो, पियो मत, एंड रिमेंबर मैंने तुम्हें जो भी कहा है। Good bye. तो ये पैराग्राफ इसलिए भी इंटरेस्टिंग है, तो दो चीज़ें पता चलती हैं हमें। एक तो सर्गी किस तरह के इंसान है, किस तरह का उनका अप्रोच रहा है डील करने का। तो बेसिकली वो उनका थोड़ा चैरिटी वाला मोड है कि वो बेसिकली मैंने तुम्हारे लिए कुछ भला किया है, बार बार वो जताने की कोशिश भी कर रहे हैं। And secondly what you see here is कि जो नॉर्मल लाइफ में भी होता है हमारे साथ, अगर हम लशकॉफ को देखें तो it is very similar to something like कि मान लीजिए आपने स्कूल में मेहनत नहीं की या मेहनत की बट उसका रिजल्ट नहीं आया, because मैं मैं तो यही मानता हूँ कि एग्ज़ाम्स जो हैं हमारे पोटेंशियल को सही तरह से आंकते नहीं है, because हम जो एक साल की पढ़ाई करें वो तीन घंटे में, there is no वे, कोई भगवान भी नहीं जो तीन घंटे में परख पाएगा। बट let's say ये हमारा सिस्टम है, है ना, आप अच्छे से आपने परफॉर्म नहीं किया तो आपके मार्क्स ख़राब आए। And then what happens is कि जब आपको जब पेरेंट्स कहते हैं ना कि मेहनत करो, स्कूल में इतना अच्छे मार्क्स लाओ, तो इसका मतलब ये होता है कि आपके लिए ज़िंदगी थोड़ी आसान हो जाएगी। अगर आप मार्क्स अच्छे लाओगे स्कूल में तो अच्छा कॉलेज मिल सकता है आपको, अच्छे कॉलेज में अच्छा परफॉर्म करोगे तो अच्छी जॉब मिल सकती है, एंड सो ऑन। तो उसमें क्या होता है, एंड इवन आज तक, इनफैक्ट आज भी अगर मैं कहीं पे अपना रेज्यूमे दिखाता हूँ तो मुझे मेरे टेंथ के मार्क्स, ट्वेल्थ के मार्क्स लोग देखते हैं एंड जज करते हैं। तो ऐसा नहीं कि मेरे स्कूलिंग ने मेरा साथ छोड़ दिया है। But what I mean to say is कि इवन दो अगर आपका स्कूलिंग अच्छा नहीं है, बट अगर आप हार्ड वर्क दिखाते हैं, बहुत लोग क्या करते हैं, मुझे फिफ्टी थाउजेंड की नौकरी चाहिए मुझे, अगर बीस हज़ार की नौकरी मिल रही है मैं नहीं करूँगा। तो I don't like that attitude personally. And मैं यही बताने की आपको कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आपको अगर अच्छा काम भी ना मिले, let's say आपके मार्क्स अच्छे नहीं आए, आपके कॉलेज में अच्छा परफॉर्म नहीं किया, let's say किस्मत की भी बात होती है, एंड it so happens कि आपकी अच्छी नौकरी नहीं लगी, but you should grab an opportunity जहाँ पे आप इस तरह से मेहनत करें। Let's say low grade work ही है आपके एक्सपेक्टेशन के हिसाब से, बट आपने स्टार्ट किया, then what happens is आप इस तरह से इम्प्रेस करते हैं किसी ना किसी को, and then they give you a better job. So this is kind of, तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप <laughs> वोट चॉपिंग करने जाएँ। What we mean is कि फॉर एग्जांपल आपने अज्यूम किया कि अगर मैं अच्छे कॉलेज से निकलता तो मैं let's say एक मैनेजर की पोजीशन पे कंपनी ज्वाइन करता, पर मैनेजर की पोजीशन पे ज्वाइन ना करके आपने एक अप्रेंटिस की पोजीशन पे ज्वाइन किया, let's say एक जूनियर इंजीनियर की पोजीशन पे ज्वाइन किया। तो ऑफकोर्स जहाँ पे आप बॉस होते, बॉस की जगह अब आप जो है किसी दूसरे पर्सन को मे बी सेम एज को ही आप रिपोर्ट कर रहे हैं। But what it means is कि इवन दो अगर आप हार्ड वर्क करते जाएंगे तो people notice and it will help you to grow. तो वो जो आपके सारे जो फॉल्ट थे वो लोग भूल जाते हैं। एंड काइंड ऑफ ये भी हुआ लश्कॉफ के साथ, तो क्योंकि उसने इतनी मेहनत की तो let's say सर्गी को लगा कि हाँ ये बंदा ट्रस्टवर्दी है, uh, इसको मैं अब थोड़ा अच्छा काम दे सकता हूँ, and then now he has got a better job. Let's see आगे क्या होता है। Pleased at having put a man on the right path, Sergei tapped Lushkoff kindly on the shoulder and even gave him his hand at parting. Lushkoff took the letter and from that day forth came no more from that day forth came no more to, to the yard for work. Pleased uh, to having put a man on the right path. तो प्लीज होके, खुश होके कि उसने एक अच्छे एक आदमी को सही राह पे पहुंचाया है। सर्गी ने टैप किया, शोल्डर पे टैप किया उसके, काइंडली ने बहुत ही फ्रेंडली तरीके से, एंड उसको अपना हाथ भी दिया, हाथ भी दिया ना मतलब गुड बाय करने के लिए, शेक हैंड करने के लिए अपना हाथ भी दिया। तो now you see कि वो अब थोड़ा अपने इक्वल मानने लगे उसको कि now he is वर्दी कि मैं उसे हाथ भी मिला सकूँ। लश्कॉफ टुक the letter, उसने लेटर लिया और उस दिन के बाद से वो यार्ड में काम करने नहीं आया। Two years went by, then one evening Sergei was standing at ticket window of a theatre paying for his seat. He noticed a little man beside him with a coat collar of a curly fur and a worn seal skin cap. This little individual timidly asked the ticket seller for a seat in the gallery and paid for it in copper coins. दो साल बीत गए एंड एक इवनिंग, एक शाम, सर्गी एक टिकट विंडो पे खड़े थे थिएटर के टिकट लेने के लिए, अपनी सीट के लिए पे कर रहे थे। तो उन्होंने एक छोटे से आदमी को नोटिस किया जो उनके बाजू में था। उनकी कोट कॉलर जो है कर्ली फर की बनी थी, थोड़ा सा वॉर्न यानी यूज्ड सील स्किन कैप था उनका, कैप पहन के रखे थे उन्हें उन्होंने सील स्किन का। एंड ये जो आदमी था वो टिमिडली, टिमिडली यानी सो टिमिडली का मतलब होता है लैकिंग कॉन्फिडेंस। जब आप कोई भी काम कॉन्फिडेंस नहीं करते हैं then we say you are doing it timidly. तो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस से उसने टिकट सेलर से अपनी टिकट मांगी। You know different personalities के लोग होते हैं, थोड़ा जो डर डर के चीज़ें करते हैं। कुछ लोग हैं जो एकदम आउटराइट बड़ी एकदम you know बहुत तेज़ आवाज़ में एज if पूरे पूरी लाइन गूंज जाए कि हाँ ये बंदा टिकट मांग रहा है। तो there are different kinds of people and this person is timid. तो उन्होंने सीट, थिएटर के सीट के लिए एक वो मांगा टिकट और उन्होंने कॉपर कॉइन्स में पे किया। Lushkoff, is that you? Cried Sergei, recognizing in the little man his former wood chopper. तो कौन था? लशकॉफ था। एंड सर्गी ने रिकग्नाइज किया ये जो है उनका फॉर्मर वुड चॉपर है। How are you, what are you doing, how is everything with you? कैसे हो तुम, क्या क्या चल रहा है, कैसा है तुम्हारे साथ सब कुछ। All right, I am notary now, I am paid thirty five roubles a month. All right, सब बढ़िया है, मैं नोटरी हूँ। सो नोटरी बेसिकली आपने देखा होगा यहाँ पे जो लीगल वर्क करते हैं, आपके स्टैम्प पेपर को लीगलाइज करते हैं बेसिकली। सो लीगल प्रोफेशन है नोटरी। तो अब वो इस प्रोफेशन में है and this profession is meant for people who are skilled, who are good at reading, who are good at writing. So it's it's a good job. So what we are seeing is Lushkoff कहाँ वुड चॉपर था एंड then कहाँ अब वो नोटरी, बेसिकली beggar था, वुड चॉपर बना and then now he is a notary. And उसकी तनख्वाह भी अच्छी खासी है, thirty five roubles a month. Thank heaven, that's fine, I am delighted for your sake, I am very very glad Lushkoff, you see you are my godson in a sense. तो वो क्या बोल रहा है, thank heaven, thank God जैसे हम कहते हैं, तो thank heaven, that's fine, ये बहुत अच्छा है, मैं डिलाइटेड हूँ, डिलाइटेड यानी वेरी हैप्पी, मैं बहुत खुश हूँ तुम्हारे लिए, for your sake, I am very very glad, मैं बहुत खुश हूँ Lushkoff, you see you are my godson. तो वो क्या बोल रहे हैं कि तुम मेरे लिए गॉडसन जैसे। गॉडसन बेसिकली होता है कि इवन दो आपका कोई अपना बेटा नहीं है बट आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी ले ली है किसी के लिए, you become their let's say a guardian, so that person becomes your godson या गॉड डॉटर। सो ये तुम मेरे लिए गॉडसन जैसे हो एक तरह से, in a sense. I gave you a push along the right path, you know, you remember what a roasting I gave you? I nearly had you sinking into the ground at my feet that day. Thank you old man for not forgetting my words. मैंने तुम्हें पुश दिया, मैंने तुम्हें थोड़ा आगे फोर्स किया, मोटिवेट किया सही रास्ते में ले जाने के लिए। तुम्हें याद है मैंने कितना रोस्ट किया? रोस्ट करने यानी किसी को बेसिकली uh, बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज करना, सो रोस्टिंग यानी, एंड नॉर्मली आप रोस्ट करते हो, क्रिटिसिज्म करते हो किसी को बुरा लगे उस सेंस में, so it's more of a insult criticism और you can say insult. तो तुम्हें याद है मैंने कैसे तुम्हें इंसल्ट किया था, तुम्हारा क्रिटिसिज्म किया था। I nearly had you sinking into the ground at my feet that day, and मैंने तुम्हें ऑलमोस्ट गिरा दिया था मेरे कदमों में। तो he is saying in a different way, I mean थोड़ा सा वो आ, अपने आप को वैसा समझ रहे हैं कि मैंने तुम्हारे लिए सब कुछ कर दिया, उनका टोन वैसा है।
He is definitely very proud कि उन्होंने क्या किया है इसकी लाइफ में। Thank you old man for not forgetting my words, but he is also saying कि thank you, तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने मेरी बातें भूली नहीं। Thank you too, said Lushkoff. If I hadn't come to you then I might still have been calling myself a teacher or a student to this day. Yes, by flying to your protection I dragged myself out of a pit. I am very glad indeed. तो उसने बोला yes thank you too. Lushkoff ने कहा अगर मैं आपके पास नहीं आता तो मैं अभी भी अपने आप को या तो टीचर बोल रहा होता या तो स्टूडेंट बोल रहा होता, मतलब मैं बेगिंग कर रहा होता। और आपके प्रोटेक्शन में आने के बाद मैंने अपने आप को इस गड्ढे से निकाला है। Drag myself out of a pit, pit यानी गड्ढा। I am very glad, मैं बहुत खुश हूँ indeed. Thank you for your kind words and deeds. I am very grateful to you and to your cook. God bless that good noble woman. You spoke finely then, and I shall be indebted to you to my dying day. But strictly speaking, it was your cook Olga who saved me. How is that? तो वो कहते हैं thank you for your kind words and deeds. आप thank you आपके काइंड uh, वर्ड्स के लिए, आपके कर्मों के लिए, आपने जो भी मेरे लिए किया है, मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ आपके लिए और आपकी कुक के लिए। God bless that good and noble woman. भगवान uh, भला करे उस अच्छी और भली uh, औरत का। You spoke finely then, आपने अच्छा बोला था उस समय। But and I shall be indebted to you, मैं आपके एहसानमंद रहूँगा। सो इंडेटेड का मतलब है आपका एहसानमंद रहूँगा मरते दम तक, to my dying day. But strictly speaking, strictly speaking यानी अगर मैं सच कहूँ तो, अगर मैं सही बात कहूँ तो, it was your cook Olga who saved me. वो आपकी कुक थी ओल्गा जिसने मेरी जान बचाई। तो I think surprise हो गए होंगे ऑब्वियसली सर्गी भी कि ऐसा कैसे, how is that. When I used to come to your house to chop wood, she used to begin, oh you sot, you, oh you miserable creature, there's nothing for you but ruin. And then she would sit down opposite me and grow sad, look into my face and weep. Oh you unlucky man, there's no pleasure for you in this world and there will be none in the world to come. You drunkard, you will burn in hell. Oh you unhappy one. And so she would carry on, you know, in that strain. I can't tell you how much misery she suffered, how many tears she shed for my sake. तो क्या बता रहे हैं, बड़ी अलग सी स्टोरी है वो बता रहे हैं। क्या बता रहे हैं कि जब मैं आपके घर आता था वुड चॉप करने, वो स्टार्ट होती थी ओ you sort, sort यानी ड्रंकर्ड, जैसे हम हिंदी में कहते हैं इनफॉर्मली पियक्कड़। You miserable creature, miserable यानी अनहैप्पी, you unhappy creature, नाखुश आदमी। There is nothing for you but ruin, तुम्हारे लिए और कुछ भी नहीं है बस बर्बादी, तुम्हारे रास्ते में सिर्फ बर्बादी है। एंड वो वो मेरे सामने बैठती थी और उदास हो जाती थी और मेरे चेहरे को देख के रोने लगती थी। सो बेसिकली ओल्गा बहुत ज़्यादा कंसर्न थी उनके लिए, इवन तो उतना उनको गालियाँ दे रही हैं, but she was concern. Oh you unlucky man, oh तुम अनलकी आदमी, there is no pleasure for you, तुम्हारे लिए कोई भी प्लेजर नहीं है दुनिया में। There will be none in the world to come, और आगे भी कोई प्लेजर नहीं मिलेगा तुम्हें। You drunkard, तुम अल्कोहल, तुम पियक्कड़ आदमी। You will burn in hell, तुम नरक में जाके जलोगे। You unhappy one, तुम नाखुश आदमी। तो ये बहुत बुरा भला कह रही है। And she would carry on, ऐसा बोलती जाती थी। In that strain, in that strain यानी इन that manner, strain का मतलब है मैनर। तो उस तरह से वो बोलती जाती थी। I can't tell you how much misery she suffered, मैं आपको बता नहीं सकता वो कितना मिजरी, कितना दुख दर्द उन्होंने सफ़र किया है, महसूस किया है, कितने आंसू मेरे लिए बहाए हैं। But the chief thing was she used to chop the wood for me. Do you know sir that I did not chop one single stick of wood for you? She did it all. Why this saved me, why I changed, why I stopped drinking at the sight of her, I cannot explain. I only know that owing to her words and noble deeds, a change took place in my heart. She set me right and I shall never forget it. However, it is time to go now. There goes the bell. Lushkoff bowed and departed to the gallery. और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ हुई। उन्होंने क्या बोला कि the chief thing is, chief thing जो मेन थिंग है वो क्या है कि वो मेरे लिए वुड चॉप करती थी। तो उन्होंने आज तक एक भी सिंगल वुड चॉप नहीं किया, सारा काम ओल्गा करती थी। She did it all, वो सब करती थी। Why this saved me, इसने मैं ऐसे मुझे कैसे बचाया, मैं क्यों चेंज हुआ, मैं क्यों पीना छोड़ दिया उन उसको देखते हुए, मैं पता नहीं सकता। मुझे इतना पता है कि उनके शब्दों से, उनकी नोबल डीड से, उनके जो अच्छे काम है वो देख के मेरे दिल में एक बदलाव आया। She set me right, उन्होंने मुझे बदल दिया। And I shall never forget it, और मैं कभी भी नहीं भूल सकता। However it is time for me to go now. However अब ये जाने का समय है, बेल बज गई है, मतलब इनके शो का समय हो गया। लश्कॉफ ने बाव किया और निकल गए गैलरी से, departed to the gallery, gallery की तरफ निकल गए एंटोन चेखव। सो बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में एंड हुआ। सो इनिशियली हम सोच रहे थे कि वो सारी मेहनत कर रहे हैं, उनकी मेहनत से जो है वो इम्प्रेस होके सर्गी ने उनको एक नई opportunity the. But the real thing is कि मेहनत इन्होंने की ही नहीं। मेहनत किसने की? सारी मेहनत ओल्गा ने की, for his sake. So now we see कि यहाँ पे बहुत ही टू डिफरेंट थिंग्स हुए, you know, जैसे हम बोलते हैं कि हम लाइफ में कैसे लोगों की मदद करें, तो एक होता है कि ज्ञान बांटना, that is one way of कि सिर्फ आप ज्ञान बांट रहे हैं, एंड अनदर वे is कि ज्ञान ना बांट के आप प्रैक्टिकली आप किसी को you know help दें, जैसे सर्गी ने किया, उन्होंने प्रैक्टिकली उसे काम पे लगा दिया कि ले भाई तू बोल रहा था मैं काम करना चाहता हूँ, तू कर अब काम यहाँ पे। But still he did not change, you know. तो कभी कभी क्या होता है, लोगों को मदद चाहिए होती है, not because कि उनके पास अपॉर्चुनिटी नहीं है, बट कि उनके पास मोटिवेशन नहीं है। तो लश्कॉफ का केस क्या था, उसके पास अपॉर्चुनिटी हो ना हो हमें पता नहीं, let's say सर्गी ने उनको अपॉर्चुनिटी दी, एक एक नई नया जॉब दिया, बट I think उनके साथ एक डीपर इशू था, उनके अंदर काम करने का मोटिवेशन ही नहीं था। एंड ये मोटिवेशन जब तक नहीं आता, आप लाखों काम दे दो वो कुछ नहीं करेगा। एंड ओल्गा का जो अप्रोच था, it was more let's say human like, थोड़ा सा उन्होंने एक ह्यूमन वे में अप्रोच किया, उसके लिए सारा काम करती थी। You you can see कि सेल्फलेसली अपना काम बढ़ा सकती थी वो, उन, उनको हाफ रूबल मिल सकता था, but she sacrificed it all. उनका समय भी जा रहा होगा इसके पीछे, बट उनकी इस नोबल डीड्स को देख के इनका दिल जो है मेल्ट हुआ, कुछ तो चेंज हुआ, and then he change because of that. तो you can see कि we can never know when it comes to us humans what works, what doesn't work, and we should also not see कि one one thing will work for all, क्योंकि सर्गी का जो मेथड है may work for people who are motivated, but जिनके पास अपॉर्चुनिटी नहीं है। बट सर्गी का मेथड उन पे काम नहीं करेगा जिनके पास अपॉर्चुनिटी की ज़रूरत नहीं है, जिनके पास मोटिवेशन ही नहीं है। जिनके पास मोटिवेशन नहीं है उनको काम करवाने के लिए आपको ओल्गा का अप्रोच लेना पड़ेगा। That is more human, more compassionate, थोड़ा सा let's say प्यार से जिसको बोलते हैं अप्रोच करना चीज़ों को। So we see very very beautiful story. You can see कि बैकग्राउंड uh, में क्या होता है एंड सामने क्या है, बहुत डिफरेंट होता है लाइफ में। इनफैक्ट uh, ये चीज़ें तो आप इवन आगे जाके और देखोगे कि हमें जो लगता है, हम जो परसीव करते हैं सामने वाले के लिए, बहुत बहुत डिफरेंट होता है एंड रियलिटी कुछ और होती है। That's that's a given. And in fact एक कोट भी है कि fact is stranger than fiction, कि जो सच्चाई होती है वो फिक्शन, uh, जो मनगढ़ंत कहानी हम पढ़ते हैं उससे भी ज़्यादा अजीबो गरीब होती है। So this is life, but the good thing is you are seeing this two different approach and you see कि कभी कभी क्या वर्क करता है, क्या नहीं वर्क करता है। So very nice. Thanks for watching this video. अगर वीडियो को पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक दीजिए, अपने कमेंट्स और फीडबैक्स कमेंट सेक्शन में लिखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब इस गोल लोगो पर क्लिक करके सब्सक्राइब बटन दबा कर सकते हैं। इस बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलिए ताकि हमारे सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। इस चैप्टर के अगले वीडियो के लिए स्टे ट्यून्ड। Bye bye.